नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर मैं आपका स्वागत करता हूं Fantasy Winning 11 YouTube channel पर। और हमेशा की तरह आशा यही है कि आपके चेहरे पर मुस्कान होगी। आज हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं इंडिया और पाकिस्तान दोनों ही टीमों के बीच खेले जाने वाले आज के T20 मुकाबले को। Asia Cup में सुपर 4 का ये मुकाबला होने वाला है। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे टीम इंडिया के बारे में। दोस्तों यहाँ पर 3 चेंजेस आपको देखने को मिलने वाले हैं, वहीं पाकिस्तान में आपको एक चेंज देखने को मिलेगा। सबसे पहले यदि बात करें अपन टीम इंडिया के बारे में तो दोस्तों यहाँ पर अक्षर पटेल टीम में शामिल हुए हैं Ravindra Jadeja के स्थान पर। Ravindra Jadeja Asia Cup के साथ साथ दोस्तों आने वाले T20 world cup से भी बाहर हो गए हैं। टीम इंडिया के लिए ये बहुत बुरी खबर है। वहीं यदि बात करें दूसरे चेंजेस के बारे में दोस्तों आवेश खान पिछली रात बीमार हो गए हैं, उनके स्थान पर दीपक चहर टीम में शामिल होंगे। वहीं यदि बात करें हार्दिक पांड्या के बारे में तो वापसी टीम में एंट्री हुई है। अब दोस्तों हार्दिक पांड्या टीम में शामिल हुए हैं तो ऋषभ पंत और दिनेश कार्तिक में से कोई एक आज प्लेइंग 11 में शामिल होने वाला है। वहीं यदि बात करें अपन पाकिस्तान के बारे में दोस्तों पाकिस्तान में शाहनवाज धानी के स्थान पर हसन अली आज आपको खेलते हुए दिखने वाले हैं। सिर्फ एक चेंजेस पाकिस्तान में हुआ है, हालांकि अच्छा चेंजेस है दोस्तों, क्योंकि हसन अली डेथ ओवर्स के अच्छे बॉलर यहां पर रहे हैं। दोस्तों अब बात करें यदि वेन्यू के बारे में तो दुबई इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में ये मुकाबला होने वाला है। दोस्तों इस ग्राउंड से आप अच्छी तरह से परिचित हैं, काफ़ी बड़े बड़े स्कोर आपको इस ग्राउंड पर दिखने वाले हैं। टॉस जीतने वाला कप्तान यहाँ पर पहले फील्डिंग का फैसला लेने वाला है, क्योंकि दोस्तों चेस करना काफ़ी आसान यहाँ पर होता है और चेस करने वाले बल्लेबाजों को आप आसानी से कैप्टन वाइस कैप्टन यहाँ पर ट्राई कर कर चल सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले यदि बात करें अपन टूर्नामेंट के पहले मुकाबले के बारे में, जो कि इंडिया पाकिस्तान का मुकाबला रहा था, इस मुकाबले में आपने देखा है काफ़ी बड़े बड़े स्कोर यहाँ पर हुए थे। और दोस्तों सबसे अच्छी बात, टीम इंडिया के यहाँ पर बॉलरों ने 10 विकेट निकाले थे और जो सारे ही विकेट फास्ट बॉलरों ने निकाले थे, यानी स्पिनरों के लिए आज यहाँ पर ज़्यादा कुछ नहीं है, इसलिए स्पिनरों को छोड़ने का आज आप रिस्क यहाँ पर बड़ी आसानी से ले सकते हैं। सबसे पहले यदि बात करें अपन बल्लेबाजों के बारे में, दोस्तों पिच रिपोर्ट के हिसाब से अपन यहाँ पर अब बात कर रहे हैं। बल्लेबाजों की बात करें तो निश्चित तौर पर टॉप 4 और टॉप 5 बल्लेबाजों को आप टीम में शामिल कर सकते हैं दोनों ही टीमों से, क्योंकि सबसे ज़्यादा बल्लेबाज आज यहाँ पर रन करने वाले हैं। और बात करें बॉलर्स के बारे में तो टॉस जीतने वाला कप्तान यहाँ पर फील्डिंग का फैसला लेगा, तो ऐसे में जो भी टॉस जीतेगा उस टीम के आप स्ट्राइक जो बॉलर रहने वाले हैं, जैसे बात करें टीम इंडिया के बारे में तो यहाँ पर आप भुवनेश्वर कुमार और अर्शदीप को आसानी से टीम में शामिल कर सकते हैं, क्योंकि ये दोनों बॉलर ऐसे रहे हैं जो आपको डेथ ओवर्स में भी विकेट निकाल कर देने वाले हैं। वहीं पाकिस्तान की तरफ से बात करें दोस्तों, पाकिस्तान में हसन अली आपको डेथ ओवर्स में बॉलिंग कर कर देने वाले हैं और दोस्तों हो सकता है हसन अली डेथ ओवर्स में आराम से विकेट निकाल कर दे सकें। वहीं मोहम्मद नवाज दोस्तों अच्छा स्पिनर इनकी टीम में रहने वाला है, वहीं आप युजवेंद्र चहल को आज के मुकाबले में ड्रॉप कर कर चल सकते हैं।
इनकी टीम में मात्र एक ऐसा बॉलर है नसीम शाह, जो आपको स्टार्टिंग में विकेट निकाल कर दे सकता है। बाकी दोस्तों इनके पास ऐसी कोई दमखम नहीं है जो इंडिया टीम के टॉप ऑर्डर्स को तोड़ सके। हालांकि डेथ ओवर्स में हसन अली और दोस्तों नवाज शाह आप टीम में शामिल कर चल सकते हैं। वहीं डिफरेंट पिक की बात करें तो हरीश श्रॉफ को आप शामिल कर जरूर चल सकते हैं। बाकी दोस्तों बात करें बल्लेबाजों के बारे में तो यहाँ पर दोस्तों आप अच्छी तरह से जानते हैं। सबसे पहले शुरुआत करेंगे अपन इंडिया टीम के साथ में। अब रोहित शर्मा दोस्तों पिछले दोनों मुकाबलों में अच्छी फॉर्म में नहीं रहे हैं, तो एक प्लेयर रोहित शर्मा ऐसा प्लेयर है जिसे आप ड्रॉप कर सकते हैं। यदि टीम इंडिया पहले बल्लेबाजी करती है तो रोहित शर्मा पर और केएल राहुल दोनों पर आप रिस्क लेकर चल सकते हैं, खासतौर पर ग्रैंड लीग में। वहीं बात करें तो विराट कोहली, सूर्यकुमार यादव और दोस्तों जो भी इन दोनों में से खेलेगा अच्छा प्लेयर है, आप टीम में शामिल कर सकते हैं। और दोस्तों हार्दिक पांड्या आज ज़्यादातर टीमों में आपको कैप्टन और वाइस कैप्टन ये प्लेयर दिखने वाला है। बाकी दोस्तों अक्षर पटेल को आप ड्रॉप करें, खास करके हेड टू हेड टीमों से। वहीं युजवेंद्र चहल को आप ड्रॉप कर चल सकते हैं। बाकी भुवनेश्वर कुमार और दोस्तों दीपक चहर दोनों ही ऐसे प्लेयर हैं जो आपको स्टार्टिंग में विकेट निकाल कर दे सकते हैं। अब बात करें पाकिस्तान टीम के बारे में तो मोहम्मद रिजवान, बाबर आजम और दोस्तों फ़खर जमान एक ऐसा प्लेयर है जिस पर आप रिस्क लेकर चल सकते हैं। बाकी इफ्तियार अहमद और खुशदिल शाह दोस्तों दोनों अच्छे बल्लेबाज हैं, आप टीम में शामिल कर कर चल सकते हैं। आज के मुकाबले में शादाब खान को आप ड्रॉप कर कर चल सकते हैं, भले ही इन्होंने पिछले मुकाबले में 4 विकेट निकाल कर दिए हैं। वहीं आसिफ अली को दोस्तों आप ड्रॉप करिएगा, खासतौर पर हेड टू हेड टीमों में, क्योंकि आसिफ अली का बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे रहता है और दोस्तों ऊपर ये बल्लेबाजी करने नहीं आते हैं। ये बात आप आकाश चोपड़ा की कमेंट्री में बार बार सुन चुके हैं, तो आसिफ अली को आप ड्रॉप करके चलिएगा। वहीं मात्र हम एक स्पिनर को लेकर चलेंगे, वो है मोहम्मद नवाज। बाकी दोस्तों कोई और स्पिनर को आज के मुकाबले में हम लेकर नहीं चलने वाले हैं। दोस्तों आगे बढ़ते हैं, अब बात करेंगे अपन ग्राउंड से जुड़ी हुई T20 statistics की। यहाँ पर बात करें तो 80 मुकाबले इस ग्राउंड पर खेले गए हैं, 37 मुकाबले पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने और 42 मुकाबले बाद में यानी कि चेस करने वाली टीमें जीते हैं। और जैसा कि हम बार बार बता रहे हैं, चेस करने वाली टीम के बल्लेबाजों के साथ आप आसानी से कैप्टन वाइस कैप्टन के तौर पर जा सकते हैं। वहीं एवरेज स्कोर की बात करें दोस्तों 144 एवरेज स्कोर है, लेकिन आज के मुकाबले में आपको 150 से लेकर 170 के बीच में आसानी से ये स्कोर देखने को मिलने वाला है। और टीम इंडिया के टॉप ऑर्डर यदि पहले बल्लेबाजी करते हैं, टीम इंडिया पहले बल्लेबाजी करती है और टॉप ऑर्डर चलेंगे तो ये स्कोर आपको 200 के आसपास भी दिख सकता है। मतलब पिच पर दोस्तों काफ़ी रन आज के मुकाबले में आपको देखने को मिल जाएंगे। बाकी दोस्तों बात करें स्कोरिंग पैटर्न के बारे में तो दोस्तों 150 से कम 44 बार बने हैं और इसके बीच दोस्तों बात करें तो 19 150 से लेकर 70 के बीच बने हैं। लेकिन ये रिकॉर्ड दोस्तों ऐसे रहे हैं क्योंकि इन UAE में दुबई की बात करें तो यहाँ पर जो टीमें खेली हैं दोस्तों कजाकिस्तान, UAE, Kuwait, जो कुछ ऐसी कमज़ोर टीमें रही हैं, तो ऐसे में ये आंकड़े इतने फिक्स नहीं हैं, मतलब हैं ओरिजिनल फिक्स हैं, लेकिन दोस्तों टीमों को कंपेयर किया जाए तो इंडिया टीम, पाकिस्तान, ऑस्ट्रेलिया ये टीमें बड़ी हैं, तो इनके हिसाब से दोस्तों ये स्कोरिंग पैटर्न सही नहीं है। बाकी ओवरऑल देखें तो स्कोर हमें 180 के आसपास आज के मुकाबले में देखने को मिलने वाला है। अब बात करें दोनों ही टीमों के हेड टू हेड मुकाबलों के बारे में दोस्तों, तो इंडिया टीम यहाँ पर 8 मुकाबले जीती है 10 मैच खेलने के बाद, यानी टीम इंडिया का पलड़ा भारी ही रहने वाला है।
इस वेन्यू की बात करें, टीम इंडिया ने 2 मैच जीते हैं और 2 मैच हारे हैं। पाकिस्तान ने 28 मैच खेले हैं, 16 जीते हैं, 11 मैच यहाँ पर हारे हैं। लेकिन ओवरऑल देखें तो टीम इंडिया का ही पलड़ा भारी आपको दिखने वाला है। दोस्तों बात करें टीम इंडिया के बारे में तो ऋषभ पंत और दिनेश कार्तिक में से कोई एक आज खेलने वाला है। ऐसे में ज़्यादातर दोस्तों आज ऋषभ पंत को ट्राई करेगी टीम इंडिया, क्योंकि दिनेश कार्तिक दोस्तों पिछले मुकाबले में भी उन्हें खिलाया था और ऋषभ पंत भी खेले थे, तो ऐसे में आज ऋषभ पंत के साथ ज़्यादातर टीम जाने वाली है, क्योंकि लेफ्ट राइट का कॉम्बिनेशन यहाँ पर चाहिएगा, क्योंकि Ravindra Jadeja टीम में शामिल नहीं है, तो ऐसे में ऋषभ पंत आज टीम में शामिल हो सकते हैं। भाई यदि बात करें पाकिस्तान के बारे में, रिजवान को 100% आपको टीम में शामिल करना है। पिछले दोनों मुकाबलों में शानदार पारी खेली और इसके पहले भी लगातार पारियाँ खेलते हुए आ रहे हैं, तो मोहम्मद रिजवान कैप्टन वाइस कैप्टनसी का भी अच्छा ऑप्शन आज के मुकाबले में रहने वाला है। वहीं यदि बात करें बल्लेबाजों के बारे में दोस्तों, केएल राहुल, रोहित शर्मा, विराट कोहली और सूर्यकुमार यादव चारों अच्छे प्लेयर हैं। लेकिन फॉर्म की बात करें तो विराट कोहली ने पिछले दोनों मुकाबलों में अच्छा स्कोर किया है। भले ही दोस्तों स्कोर इन्होंने स्लो किया है, लेकिन बल्ले से रन निकले हैं, कॉन्फिडेंस बढ़ा होगा, यानी आने वाले मैचेस में अपन इस पर रिस्क नहीं लेकर चल सकते। वहीं सूर्यकुमार यादव की बात करें तो लगातार टीम के लिए स्कोर कर रहे हैं और लास्ट मुकाबले में शानदार 68 रनों की not out पारी इन्होंने खेली है। वहीं बात करें ओपनर्स के बारे में तो दोस्तों रोहित शर्मा पिछले 7 पारियों में मात्र एक बार 64 रन का स्कोर किया है, बाकी बचे हुए मैचों में इनका स्कोर बिल्कुल भी नहीं है। और केएल राहुल की बात करें तो ये टूर्नामेंट इनके लिए इतना सही नहीं जा रहा। फिर भी दोस्तों बात करें तो इन दोनों ही प्लेयरों को आप ग्रैंड लीग में आराम से रिस्क इन दोनों ही प्लेयरों पर ले सकते हैं और रोहित शर्मा पर दोस्तों आप हेड टू हेड टीमों में भी रिस्क लेकर चल सकते हैं। अब बात करें पाकिस्तान के बारे में तो बाबर आजम, फ़खर जमान और खुशदिल शाह यहाँ से आपको दिखेंगे। वहीं दोस्तों आसिफ अली भी यहाँ से दिखने वाले हैं, लेकिन आसिफ अली को आप 100% छोड़ दीजिएगा, खासतौर पर हेड टू हेड टीमों में, क्योंकि दोस्तों इनका बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे रहता है। और यहीं पर नहीं दोस्तों, ये आपने कमेंट्री में बार बार सुना है, आकाश चोपड़ा इनके बारे में कहते हैं कि 150 छक्के रोज़ मार रहे हैं, लेकिन दोस्तों घर के बाहर मार रहे हैं, घर के अंदर नहीं मार रहे हैं, मतलब ग्राउंड पर नहीं मार रहे हैं, इसलिए आप इनको ड्रॉप कर कर चल सकते हैं। बाकी खुशदिल शाह, फ़खर जमान और दोस्तों इसके बाद बाबर आजम। बाबर आजम पर आप ध्यान दीजिएगा, पिछले दोनों मुकाबलों में टीम इंडिया इनके स्कोर अच्छा नहीं रहा है और इसके पहले जो ओडीआई मुकाबले भी खेले हैं इन्होंने, वहाँ पर भी इनका स्कोर इतना अच्छा नहीं रहा है जितना बड़ा इनका नाम रहा है। फ़खर जमान दोस्तों आप ड्रॉप करिएगा, क्योंकि आप देख सकते हैं पिछले कुछ मुकाबलों में इनका बिल्कुल स्कोर नहीं है और जो 53 रन इन्होंने बनाए हैं ये इन्होंने बनाए हैं हांगकांग के खिलाफ, बाकी बड़ी टीमों के खिलाफ इनका रन बिल्कुल भी नहीं है। दोस्तों अब आते हैं ऑलराउंडर सेक्शन पर, तो टीम इंडिया के लिए Hardik Pandya best option captain vice captaincy के रहने वाले हैं। वहीं यदि बात करें अक्षर पटेल के बारे में दोस्तों, अक्षर हार्दिक पांड्या के सामने दोस्तों एक और बात रही है कि इनका 8 का स्ट्राइक रेट रहता है बॉलिंग करते हुए पाकिस्तान के खिलाफ, यानी कि हर 8वीं गेंद पर ये पाकिस्तानी बल्लेबाज को पवेलियन में भेज देते हैं। तो उस हिसाब से भी देखें तो अच्छा पिक ये आपके लिए रहने वाले हैं। अक्षर पटेल की बात करें तो दोस्तों इस प्लेयर को आप ड्रॉप करिएगा, क्योंकि आज स्पिन बिल्कुल भी नहीं मिलने वाला और इनका बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे यहाँ पर चला जाता है। अब बात करेंगे पाकिस्तान के बारे में तो इफ्तियार अहमद को दोस्तों आप लेकर चल सकते हैं, हेड टू हेड स्मॉल लीगों में भी लेकर चल सकते हैं, क्योंकि बैटिंग ऑर्डर चौथे नंबर पर करने आते हैं और आप जानते हैं टीम इंडिया के सामने पाकिस्तानी बल्लेबाज जल्दी आउट होते हैं, तो ऐसे में इनका चांसेस काफ़ी ज़्यादा आने वाला है। शादाब खान को 100% ड्रॉप करिएगा, हालांकि पिछले मुकाबले में आपने देखा है 4 विकेट निकाले हैं, लेकिन आप आसानी से इसको ड्रॉप कर कर चल सकते हैं। मोहम्मद नवाज की यहाँ पर बात करें तो यही पिक ऐसा है जिसे आपको अपनी टीम में शामिल कर कर चलना है। दोस्तों पिछले कुछ मुकाबलों से लगातार विकेट निकाल रहे हैं और अच्छा पिक ये हमारे लिए रहने वाला है। बॉलर्स की बात करें तो टीम इंडिया के लिए दोस्तों भुवनेश्वर कुमार, अर्शदीप सिंह अच्छे ऑप्शन है, दोनों ही प्लेयरों को आपको लेकर चलना है। और अर्शदीप की बात करें दोस्तों तो इनके लगभग लगभग 2 विकेट एकदम फिक्स से लगते हैं, मतलब लगता है अपन को अंदर से ही लगता है कि यार ये बंदा तो 2 विकेट निकाल कर ही देने वाला है। भाई भुवनेश्वर कुमार को आप देख ही रहे हैं, दोनों मुकाबलों में 5 विकेट निकाले और पिछले ही मुकाबला जो पाकिस्तान के साथ था 4 विकेट निकाल कर वहां पर इन्होंने दिए थे। आवेश खान टीम में नहीं है तो इनके स्थान पर दीपक चहर आने वाले हैं। दोस्तों दीपक चहर एक रिस्की प्लेयर रहता है, क्योंकि दोस्तों कभी कभी 3 से 4 विकेट एक साथ निकालते हैं और कभी कभी इनको विकेट नहीं मिलते हैं। दीपक चहर डेथ ओवर्स का बॉलर भी नहीं है, तो ऐसे में दीपक चहर टॉस के बाद हम डिसाइड करने वाले हैं कि इन्हें टीम में शामिल करना है या नहीं करना है। बाकी युजवेंद्र चहल की बात करें दोस्तों तो इस प्लेयर को आप आज के मुकाबले में ड्रॉप कर कर चलिएगा। नसीम शाह की यहाँ पर बात करें दोस्तों अच्छा पिक है, आराम से आपको टीम में शामिल करना है। पिछले दोनों मुकाबलों में 2-2 विकेट निकाले हैं, ओवरऑल ठीक ठाक बॉलर है दोस्तों, आप टीम में शामिल इन्हें कर सकते हैं। वहीं धानी के स्थान पर आज हसन अली खेलने वाले हैं। हसन अली डेथ ओवर्स में अच्छी बॉलिंग करते हैं, एक आध विकेट निश्चित तौर पर निकाल कर देने वाले हैं, तो वहाँ पर आप इन्हें पिक कर कर चल सकते हैं। दोस्तों हरीश राव ने पिछले दोनों मुकाबले में विकेट नहीं निकाले हैं दोस्तों, और तो और इन्हें हांगकांग के खिलाफ भी विकेट नहीं मिला है, तो ये पिक आप आसानी से ड्रॉप कर चल सकते हैं। बाकी दोस्तों कोई और चेंजेस टीम में नहीं होंगे, होते भी हैं तो TELEGRAM CHANNEL पर आपको इसकी जानकारी दे दी जाएगी। दोस्तों वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक अवश्य करिएगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद दोस्तों।